वीडियो में बात करेंगे मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था। जी हाँ, मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था, कुछ छोटी छोटी लेकिन मोटी बातें जानेंगे इसमें। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करते हैं फिस्कल ईयर से, वित्तीय वर्ष से। एक जनवरी से इकतीस दिसंबर वित्तीय वर्ष है, जबकि भारत का वित्तीय वर्ष आप जानते हैं एक अप्रैल से इकतीस मार्च है। First April to thirty first March है भारत का, लेकिन मध्य प्रदेश का एक जनवरी से इकतीस दिसंबर, जैसा साल है अपना वैसा ही। पहले मध्य प्रदेश में भी एक अप्रैल से शुरू होता था, लेकिन बाद में इसको एक जनवरी कर दिया गया। झारखंड में भी एक जनवरी से शुरू होता है, एक जनवरी से इकतीस दिसंबर, काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब देखिए जीडीपी, जीडीपी करीब करीब 12 लाख करोड़ है मध्य प्रदेश की। जी हाँ, 11.69 है, तो मोटा मोटा याद करने का तरीका क्या, 12 लाख करोड़ के आसपास है। जीडीपी रैंक की बात करें तो जीडीपी रैंक जो है मध्य प्रदेश की सारे राज्यों में टेंथ है, दसवीं नंबर का राज्य है अपना। अगर मध्य प्रदेश की बात करें तो किस नंबर का राज्य है, दसवें नंबर का राज्य है जीडीपी रैंक के हिसाब से। लेकिन अगर जीडीपी पर कैपिटा देखें, पर कैपिटा रैंक मतलब हर व्यक्ति की जो आय है उसके अकॉर्डिंग जो जीडीपी देखें तो ट्वेंटी सेवन्थ है, मतलब थोड़ा पुअर स्टेट है, गरीब राज्य है अपना। मध्य प्रदेश कैसा राज्य है, गरीब राज्य है। जीडीपी रैंक दसवीं है, लेकिन जीडीपी पर कैपिटा सत्ताईसवीं है। जनरली क्वेश्चन जीडीपी रैंक से आता है तो आप दसवीं लगाएंगे। जीडीपी ग्रोथ देखिए 10.12 परसेंट, मतलब करीब करीब 10 परसेंट है, 10 परसेंट के आसपास जीडीपी ग्रोथ है अपनी। जीडीपी ग्रोथ कितनी, 10 परसेंट, ठीक है, बढ़िया। जीडीपी ग्रोथ कितनी, 10 परसेंट अच्छी है। जनरल जल्दी ही हम थोड़ा इसमें रैंक में इंप्रूव करेंगे पर कैपिटा रैंक में, और हम बीमारू या गरीब राज्य से एक मध्यम राज्य में आ सकते हैं। जीडीपी सेक्टर से देखिए एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर का कंट्रीब्यूशन, एग्रीकल्चर बोलिए प्राइमरी सेक्टर बोलिए, मिलते जुलते टर्म है, कंफ्यूज मत होइएगा। प्राइमरी सेक्टर में एग्रीकल्चर के अलावा पशुपालन, डेयरी, ये सब भी आ जाता है, खनिज है जो खनाई होती है वो भी आ जाता है। तो मोटा मोटा एग्रीकल्चर या प्राइमरी सेक्टर 47 परसेंट है, सैंतालीस परसेंट है। कितना, सैंतालीस परसेंट है। सैंतालीस परसेंट क्या है, एग्रीकल्चर है। देखिए इंडस्ट्री 19 परसेंट, सर्विसेज 34 परसेंट। जनरली आपका एग्रीकल्चर पूछ सकता है, इसलिए मैंने उसे येलो रेक्टेंगल कर दिया है। एग्रीकल्चर कितना, 47 परसेंट। लेबर फोर्स देखिए कहाँ कितने लोग लगे हैं काम कर, करने वाले, तो एग्रीकल्चर में बासठ परसेंट लोग काम करते हैं, मतलब 100 लोग अगर काम करते हैं मध्य प्रदेश में तो बासठ लोग एग्रीकल्चर में काम करते हैं, पाँच लोग इंडस्ट्री में करेंगे और सर्विस में मात्र तैंतीस परसेंट करते हैं। ये क्या होता है एग्रीकल्चर इंडस्ट्री सर्विस, मैंने आपको बेसिक अर्थशास्त्र में ऑलरेडी बताया हुआ है। तो मित्रों अनएम्प्लॉयमेंट रेट देखिए, फरवरी 2022 का डेटा है, 2.1 परसेंट है अनएम्प्लॉयमेंट रेट। तो एक बार क्विक रिवीजन कर लेते हैं आज क्या क्या पढ़े हमने। पढ़ा फिस्कल ईयर एक जनवरी से इकतीस दिसंबर, जीडीपी रैंक पढ़ी दसवीं, एग्रीकल्चर कंट्रीब्यूशन 47 और लेबर फोर्स एग्रीकल्चर में बासठ परसेंट है। यही इंपॉर्टेंट डेटा है इसका। एक जनवरी से इकतीस दिसंबर दस, एग्रीकल्चर 47 परसेंट और एग्रीकल्चर लेबर फोर्स बासठ परसेंट। तो दस सैंतालीस बासठ, दस सैंतालीस बासठ। मित्रों पढ़ते रहिए, बढ़ते।